ओम सूर्याय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको सूर्य ग्रहण से संबंधित जानकारी दूंगा। सूर्य ग्रहण कब का रहेगा, कितने बजे प्रारंभ होगा, भारत में इसका क्या प्रभाव रहेगा, यह संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होगी। साल 2022 में दो सूर्य ग्रहण लग रहे हैं। पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को लगेगा और दूसरा जो सूर्य ग्रहण रहेगा वह रहेगा 25 अक्टूबर का। लेकिन ये दोनों ही सूर्य ग्रहण आंशिक रहेंगे। साल का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को मध्यरात्रि रात बारह बजकर के पंद्रह मिनट से शुरू होगा और सुबह चार बजकर के सात मिनट तक रहेगा। यह ग्रहण मेष राशि में लगेगा। यह भारत में नहीं दिखाई देगा और ना ही इसके सूतक काल का विचार रहेगा। यह ग्रहण दक्षिण अमेरिका का दक्षिणी भाग, पश्चिम भाग, प्रशांत महासागर, अटलांटिका और अटलांटिका में दिखाई देगा। ग्रहों का हमारे जीवन पर गहरा प्रभाव पड़ता है। सूर्य सभी ग्रहों का राजा है और पिता और आत्मा का कारक है। सूर्य को कुंडली में विशेष उच्च स्थान दिया गया है। अगर सूर्य उच्च स्थिति के हों तो इंसान अच्छी खासी तरक्की करता है। सूर्य ग्रहण की स्थिति को शुभ नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि ग्रहण लगने पर सूर्य पीड़ित हो जाते हैं और शुभ फलों में कमी आ जाती है। ग्रहण का अलग अलग राशियों पर अलग अलग प्रभाव पड़ता है। दोस्तों, जब ग्रहण पड़ रहा होता है तो कुछ बातों का विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है। पहली जो शुभ राशि है वो रहेगी वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए यह ग्रहण बहुत शुभ रहने वाला है। इस ग्रहण से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आने की संभावना है। आपके कई अधूरे काम बनेंगे। इस दौरान किए गए सारे कार्य सफल होंगे। इस दौरान की गई सभी यात्राएं शुभ फलदायी रहेंगी। व्यापार के लिए, प्रॉपर्टी निवेश के लिए आपका समय अच्छा रहने वाला है। कर्क राशि के लिए भी ये ग्रहण शुभ रहने वाला है। कार्य में सफलता, मित्रों से लाभ व सभी प्रकार की मनोकामनाएं आपकी पूरी होंगी। सिंह राशि के लिए यह ग्रहण बहुत ही अच्छा रहने वाला है। सिंह राशि वालों को विशेष लाभ मिलेगा। इस दिन पूजा पाठ का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति इस दिन पूजा करते हैं, जाप करते हैं, उनको शीघ्र ही सफलता मिलती है। तुला राशि वालों के लिए यह ग्रहण बहुत ही अच्छा रहने वाला है। साथ ही वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि और मीन राशि, इन राशि वालों के लिए ज्यादातर यह ग्रहण बेहद ही शुभ रहने वाला है। धनुराशि वालों के लिए तो सरकारी नौकरी, पुत्र प्राप्ति व व्यापार के लिए यह ग्रहण बहुत ही अच्छा रहने वाला है। तो ये जो राशियां हैं जो मैंने आपको बताई, ये बहुत ही अच्छी रहने वाली हैं और इस ग्रहण का प्रभाव भारत के अंदर नहीं रहेगा। लेकिन गर्भवती महिलाएं फिर भी थोड़ा बहुत ध्यान जरूर रखें। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओम सूर्याय नमः।